मेड़ शर्प्राइज पोम की समरी को डिसकस करेंगे नौ लेट्स किट स्टाड़िए दा मेड़ ओफर्स सेवरल सर्प्राइज तो दे वन वहाज एगर आई तो लुक अथे मेड़ मेड़ का मतलब होता है कोई भी हरी घास का मैदान अपिर बहुत ज़्यादा हरियाली होती है तो जहां पे जो मेड़ है वह हमें बहुत सार जिदे ओफर करती है जहां पे हम सब्प्राइज ज़ाते हैं आश्टरेश चकित हो जाते हैं इसेशली उन लोग के लिए जिनकी जो आखें हैं वो उच्छिप होती हैं मेड़ो को देखने के लिए walking on this soft velvety grass the sound of the brook a butterfly sipping nectar from the flowers जब हम बहुती soft velvety grass पे चलते हैं मकमली बहुती soft मकमली गास पे जब हम चलते हैं और उसके साथ sound of the brook जहां पे हलका जो जरने से पाने गिर रहा है और फिर जो तितली है वो पूलो में से रस चूस रही है shipping का मतलब होता है पीना और यहां पे चूसना all such sights give immense pleasure और यह सारी चीजों को देखके बहुत अंदर से बहुत जादा खुशी होती है these sights are no less than the nature's surprise gift और इनी दृष्य को sights का मतलब दृष्य और इनी दृष्य को nature का surprise gift कहा गया है walking further on और आगे चलने पर one may find a rabbit हो सकते हैं में खर्गोष मिल जाए hidden in the grass one may not be able to see it instantly और हो सकते हैं मुसे अचानक ना देख पाएं but soon it will hope in front of you और बहुत ही जल्द हो सकता है कि वो आपके सामने से चलना लगा के जाए because it would be scared कि वो डर जाएगा जब आप महां पर जाएंगे तो इसलिए वो आपके सामने से hawk करके जाएगा चलना लगा के जाएगा a dandelion that was a golden a couple of days ago would also have bloomed dandelion एक flower होता है जो कि कुछ दिन पहले सुनेरे कलर का था वो भी खिल उठेगा one could find several houses in the meadows और हमें मेडोर से बहुत सारे घर मिल जाएंगे there would be burrows in the ground burrow का मतलब होता है छेद जो गड़े होते है animals के रहने के लिए उसे बुरो बोलते है तो बहुत सारे हमें burrows मिल जाएंगे nests beneath the tall grasses लमी लभी घासो के बीच में उनके नीचे घोसले मिल जाएंगे mounds for ants and so on और चीटियो का हमें तीला मिल जाएगा mounds का मतलब तीले और ऐसी बहुत सारे चीज़े for every person there would be some or the other surprise और हर एक इंसान के लिए वहाँ पे कुछ ना कुछ surprise आपको मिलेंगे ही मिलेंगे स्टैंजा 1 Meadows have surprises you can find them if you look walk softly through the velvet grass and listen by the brook Meadows में हमें बहुत सारे surprises है आपको मिलेंगे surprise अगर आप उने देखेंगे तब जो soft जो घास है मकमली घास पे आप चलिये and listen by the brook और जो हलका से जो जरने से पाने गिर रहा है आप उसे भी सुनी है The above lines have been taken from Louis Branded Phillips poem Meadows surprises poet का नाह में Louis Branded Phillips Context The poet notes that a meadow has several surprises or stanza जो हम आपने डिसक्स किया और उसे पहले भी part में जो हमने डिसक्स किया है उसमें poet ये बता रहे है कि Meadows में बहुत सारे surprises अगर हम ध्यान दे अगर हम ध्यान दे अच्छे से A meadow has several surprises to offer Meadows है उसमें बहुत सारे surprises है आपको offer करने के लिए It's a great pleasure to walk through the velvety soft grass and hear the sound of Brook बहुत जादा खुशी मिलेगी अगर हम मकमली घास है अगर हम असमें चलेंगे और Brook का हम sound सुने Brook का मतलब है जरना आपर थोड़ा पानी ज्यादा मातर मेंने था पर थोड़ा पानी quantity होता है Stanza 2 You may see a butterfly rest upon a buttercup and unfold its drinking straws to sip the nectar आप जितनी भी देख सकते हैं कि वो buttercup के उपर rest कर रही है और फिर वो फूलों से nectar याने कि जो मीठा liquid है उसके वो छूस रही है straw का माले पाइप वो अपने pipe का यूज़ करके nectar को sip कर रही है Explanation In the meadows it's possible to come across a butterfly comfortably placed upon a buttercup flowers full of nectar मेड़ो में बहुत जादा possibility है संभावना बहुत ज्यादा है कि आप एक butterfly को देखेंगे और butterfly कि इसके पर होगा flower के उपर या भी buttercup के उपर होगा full of nectar जूस होगा flower के उपर आप butterfly को देख सकते है It would seem as if the butterfly is sipping nectar from the birth and flowers with the help of a drinking straw और ऐसा लगेगा कि जो butterfly है वो nectar को sip कर रहे हैं अपने drinking straw से जिस तरह से bottle से pipe लगा के sip करते हैं उसी तरह से butterfly भी nectar को sip कर रहे है Stan the third You may scare a rabbit who is sitting very still though at first you may not see him when he hopes you will और हो सकते है कि आप एक खरगोश को दरा भी दो जो कि बहुत ही शान्त से बैठा हुआ है still कम दादा शान्त से बैठना और आपको ऐसे लगे कि आपने उसे देखा नहीं पर जब वो खूद हेगा तब आप उसे देख पाएंगे छलांग लगा कि जब वो आपके ताब सामने से जाएगा explanation walking on the soft grass one may not be immediately able to see the rabbit hiding there जब हम soft grass पे चल रहे होंगे तो possibility है कि हम खरगोश को तुरंट ना देख पाएं जो आप पे छुपा हुआ है the rabbit might get frightened by our footstep और हो सकत है कि खरगोश डर जाए हमारे पेरों की कदमों से and would hop out of the grass और हो सकत है वो घास पे से निकल के कूट के हमारे सामने से जाए that indeed is a sight worth watching और यह एक ऐसा दृष्टियों का जो हमें विलकुछ भी miss नहीं करना चाहिए standard ford a dandelion whose fuzzy head was golden days ago has turned to airy parachutes that flutter when you blow एक dandelion flower है जो कुछ दिन पहले golden color में था अब वो airy parachutes बन चुका जब आप उसको फोक मारेंगे तो उसके उपर से जो white color का पार्ट होता है वो उड़ेगा explanation dandelion's or bright yellow flowers जो की bright yellow flower है that appeared golden several days ago जो कुछ दिन पहले golden color का था have bloomed और वो खिल चुके हैं and flutter as you go near and blow at them और वो उड़ेंगे जैसे आप उनके पास जाएंगे और उन पर फोक मारेंगे तो वो उड़ेंगे flutter के हैंपे मतलब है उड़ना standard five explore the meadow houses the burrows in the ground a nest beneath tall grasses the ants amazing mount जो meadows है उसमें आप बहुत सारे houses के explore करे खोजिये आप गोसले मिलेंगे चीट्यों के टीले मिलेंगे explanation if one explores the meadows अगर हम अच्छे से meadows को explore करें one comes across various houses फिर हम बहुत सारे घरों को देख सकते हैं there are burrows in the ground जमीन के ने बहुत सारे गड़े हैं meant for smaller animals जो छोटे-छोटे जानवरों के लिए हैं some nests are found beneath the tall grass और जो लंबे लंबे घास के पास हमें घोसले मिलेंगे and mounts for the ants are also there और चीटों के टिले भी हमें मिलेंगे standard 6 oh meadows have surprises and many things to tell you may discover these yourself if you look and listen well oh जहापे poet बोले कि meadows ने बहुत सारे surprises है अब बहुत सारे ऐसे चीज़े हैं जो बताने के लाइक होगी हमें लोग आप इन सबको discover कर सकते हो खुद से ही आप search कर सकते हो explore कर सकते हो अगर आप धंग से देखेंगे और सुनेंगे तब explanation if one is able to pay a little attention look and listen well one may find several beautiful surprises in the meadows अगर मचे से ध्यान दें चीजु को देखें सुनें तो बहुत सारे beautiful surprises घुपसूरत surprises मिलिंगे meadows so this was the summary of the poem meadows I hope that you've enjoyed this beautiful poem thank you so much for attending this session see you in the next lesson everyone thank you for attending this session do share and subscribe to this channel for more lessons like this check out other video lessons by clicking on the video